कि यदि आपके भी किवल एक या दो बेटी है और आप सी बीएस्टी से सब्बद केंद्री है या निजी विध्याले में महेंगी फीस के कारण अपने बेटियों का दाखिला नहीं करवा पा रहे हैं तो अब आप इस चिंता से मुक्त हो सट पे हैं जी हां सैंटर्स बोर्ड आप स्कूल एजुकेशन यानि की सी बीएस्टी ने देश चारी किये हैं कि परिवार में कर एक बेटी है तो उसके पूरी फीस और दो बेटिया है तो उन में से एक की पूरी फीस वा दूसरी बीटी की आदी फीस माफ की जाएगी सी बीएसी ने सुविधा तो लागू कर लेकिन पालकों को इसकी जानकारी नहीं होने से वो इसका लाब नहीं ले पा रहे हैं वहीं अधिकारी भी सी बीएसी के साधेश की पूरी जानकारी नहीं होने से पालकों को इसका लाब नहीं दिलवा पा रहे हैं जानकारी के मताविक सी बीएसी ने बेटी बचाओ बेटी अप्लोड भी कर दिया है और इसके अलावा जिलाशिक्षा अधिकारियों को भी सर्कुलर जारी कर दिया गया है यह व्यवस्था सीबी एसी संबंद केंदरी विद्यालियों के लिए लागू की गई जिसके बाद सीबी एसी संबंद नेजी सहित सभी विद्यालियों में भी स लागू कर दिया गया है इस सुवधर के लाइब लेने के लिए बच्ची को पहली या छटी कक्षा में प्रवीश लेना निवारी है जिसका लाभ बेटियो को कक्षा 9 uh इसका लाब लेने के लिए पालकों को स्कूल में अपनी एक या दो बीटियां होने का शपत पत्र देना होगा इस शपत पत्र में जिला मजिस्ट्रिट के हस्ताक्षर होने चाहिए महीं शपत पत्र कलेक्टर में बनवाना होगा इस यूजना के तहट पात्र पालकों को इसका लाब लेने के लिए निर्धारित माप दंडो के अनुसार प्रमान पत्रु खिसान स्कूलों में आविदन करना होगा सरकाद वारा इस यूजना को 2008 में लागू कर दिया गया था ये यूजना सीबियसी पैटर्न के स्कूलों में लागू थी लेकिन निजे स्कूलों के लिए इस यूजना को लागू करने का फैसला उनके विवेक पर छोड़ दिया गया था लेकिन बाद में नए सरकूलर के तहट ये यूजना सभी स्कूलों में अनिवारे रूप से लागू कर दी गई लेकिन प्रचार प्रसार के अभाव में इसकी जानकारी नहीं होने से इसका लाभ पालक को गुन नहीं मिल रहा है इस यूजना के अनिवारे शर्ट है कि पालक की एक या दो बेटिया होनी चाहिए यदि किसी पालक की एक बेटी और एक बेटा भी है तो उन्हें भी इस यूजना का लाभ नहीं मिल पाएगा